Hello students, I am Gurvinder Kaur, faculty at Abhimanyu IAS. A very warm welcome all of you in this session. And student, आज हम यहाँ पे पंजाब सिविल सर्विसेज के लिए ज्योग्राफी के बारे में बात करते हैं कि ज्योग्राफी जो टॉपिक है, जो आपका ज्योग्राफी का जो सब्जेक्ट है, उसको आपको कैसे रेडी करना है, ठीक है, क्या है उस सब्जेक्ट के अंदर, किस तरीके की आपकी अप्रोच होनी चाहिए फॉर द ज्योग्राफी, ठीक है जी, ओके, इसी के ऊपर आज हम बात करते हैं, ठीक है जी, ठीक है। एज यू ऑलरेडी नो कि नोटिफिकेशन जो है वो हमारी कभी भी आउट हो सकती है for the Punjab civil services. Even यहाँ पे अभी जो है वो मेरे पास ये भी न्यूज़ है कि हाँ जी, जो टेंटेटिव हमारा नोटिफिकेशन का टाइम है that is अगस्त, अगस्त में हमारा, अगस्त जो हमारा मंथ है तब हमारी नोटिफिकेशन जो है, जो हमारा एग्ज़ाम है उसके लिए नोटिफिकेशन आउट हो जाएगी। एंड आफ्टर that उसके कुछ ही टाइम पीरियड में आपका एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट हो जाएगा, ठीक है जी, ओके। तो यहाँ पे जो है वो नोटिफिकेशन आ सकती है, तो स्टूडेंट आपकी प्रिपरेशन पहले से ही होनी चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप अपनी प्रिपरेशन ना करो, ठीक है। अच्छा, फिर हम बात करते हैं अब हमारे आज के मेन टॉपिक पे, that is geography. Geography के ऊपर बात करते हैं स्टूडेंट कि ज्योग्राफी को कैसे आपको रेडी करना है, क्या अप्रोच होनी चाहिए for the geography. See here student, सबसे पहले तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये पता होना चाहिए कि prelims as well as your mains दोनों के अंदर ही स्टूडेंट आपकी ज्योग्राफी आती है। अगर मैं बात करूँ सिलेबस की, प्रीलिम्स की और मेंस के सिलेबस की, तो वो सेम ही है, सेम सिलेबस है प्रीलिम्स के लिए भी और आपके मेंस के लिए भी। अच्छा, अगर मैं सिलेबस की बात करूँ तो स्टूडेंट उसमें ऑलमोस्ट जितना सिलेबस आपका यूपीएससी के अंदर मेंशन है उतना ही आपका पंजाब सिविल सर्विसेज में भी मेंशन है। मतलब कि उसमें आपको थोड़ी सी एक्स्ट्रा ज्योग्राफी पढ़नी है इवन स्टेट वाले में, that is Punjab की ज्योग्राफी, पंजाब ज्योग्राफी, ये भी आपको करना है, टॉपिक मेंशन है उसके अंदर पंजाब जीके के अंदर, ठीक है। पंजाब की ज्योग्राफी कैसी है, कहाँ पे कैसी सैंड सॉइल है, किस तरीके की you know आपकी ज्योग्राफी है, कैसा ड्रेनेज पैटर्न है, ये सब कुछ। तो अब क्या है यहाँ पे पंजाब ज्योग्राफी प्लस आपकी नेशनल ज्योग्राफी दोनों पढ़नी है। नेशनली यहाँ हम बोलेंगे यहाँ पे Indian geography, sorry Indian geography plus आपकी वर्ल्ड ज्योग्राफी, वर्ल्ड ज्योग्राफी।
तो आपकी जो ज्योग्राफी है स्टूडेंट, अगर मैं उसको डिवाइड करूं, ठीक है, तो यहाँ पे देखो स्टूडेंट आपके पास क्या कौन सी बचती है, एक सेकेंड स्टूडेंट, हम्म, अब देखिए यहाँ कौन कौन सी ज्योग्राफी आपको पढ़नी है जो जरूरी है आपके लिए। First of all physical geography, ठीक है, geomorphology, human geography, agriculture geography, economic geography, population. Population is a very important topic student. और क्या है आपका टॉपिक? ट्रांसपोर्टेशन, जो स्टेट पीसीएस से बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। और क्या है? इंफ्रास्ट्रक्चर, एक ह्यूमन ज्योग्राफी सच रहेगी, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर। अच्छा, और क्या है आपका? इंफ्रास्ट्रक्चर और आपका अर्बन सेटलमेंट्स, ठीक है, अर्बन सेटलमेंट्स। अच्छा, एक आपकी economic geography, agriculture geography, physical geography, Indian geography, Indian geography, ठीक है, जिसमें आपका drainage pattern, climatology, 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 oceanography. तो ये सारा सिलेबस है स्टूडेंट आपका किसका? ज्योग्राफी का। तो देख सकते हैं आप काफी वास्ट ज्योग्राफी का आपका सिलेबस है, ठीक है। अच्छा, तो अब पढ़ना कैसे है उस पे आते हैं स्टूडेंट, हाउ टू अप्रोच, ठीक है, ज्योग्राफी के लिए क्या अप्रोच होनी चाहिए। तो स्टूडेंट सबसे पहले तो ज्योग्राफी के बारे में आप एक चीज समझिए कि सिलेबस बहुत वास्ट है, कंटेंट बहुत ज़्यादा है, तो यहाँ पे लर्निंग पार्ट आपका ज़्यादा है स्टूडेंट, ठीक है। लर्निंग पार्ट क्या है आपका, बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे वास्ट है, ठीक है। बट हाँ, आप स्मार्ट तरीके से ज्योग्राफी को बहुत अच्छे से कवर कर सकते हैं। कैसे? उसको यू नो लिंक करके। ज्योग्राफी में सबसे बड़ा जो खेल है ना वो यही है, यहाँ पे लिंक करके एक टॉपिक दूसरे टॉपिक के साथ बहुत अच्छे से लिंक करता है, बहुत ही अच्छे से लिंक करता है यहाँ पे, ठीक है। जैसे जब आप जियोमॉर्फोलॉजी पढ़ते हो तो वो आपको फिजिकल ज्योग्राफी समझने में, इंडियन ज्योग्राफी समझने में, पूरी ज्योग्राफी को समझने में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, ठीक है। As such geomorphology prelims point of view से इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है स्टूडेंट, ठीक है। बहुत सारे बच्चे जियोमॉर्फोलॉजी जो है वो स्किप कर देते हैं, बट स्टूडेंट प्लीज़ नोट करिए यहाँ पे पॉइंट, जियोमॉर्फोलॉजी जो है वो आपके मेंस में बहुत अच्छे से यहाँ पे कवर होती है। मेंस में कई बार एग्जामिनर बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन सेट कर लेता है जियोमॉर्फोलॉजी से, ठीक है। अगर मैं प्रीलिम्स की बात करूँ तो प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं स्टेट की स्पेसिफिक बात करूँ तो इंडियन ज्योग्राफी जो है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंडियन ज्योग्राफी आपकी, इंडियन ज्योग्राफी आपकी क्लाइमेटोलॉजी, ये बहुत इंपॉर्टेंट। समझ में आई ये बात, क्लियर आपको? ठीक है जी। तो यहाँ पे आपके अप्रोच जो है वो बहुत ही सिंपल होनी चाहिए कि आपको कंटेंट जो है उसको आपको रेडी करना है, ठीक है। कंटेंट कौन कहाँ कहाँ से रेडी करना है, सबसे पहला इसका जो फॉरमोस्ट सोर्स है आपका, तो सबसे पहला सोर्स है आपका that is NCERT. Plus one and plus two की जो एनसीईआरटी है student, that is enough for the geography. Geography आप यहाँ से बड़े आराम से कवर कर सकते हैं। प्लस एक इसके साथ जो सेकंड सोर्स रहता है that is our Atlas. कौन सा? ऑक्सफोर्ड का एटलस। ऑक्सफोर्ड का जो एटलस है दैट इज मस्ट, क्योंकि विदाउट मैपिंग आप ज्योग्राफी नहीं कर सकते, ठीक है। विदाउट मैपिंग आप कभी भी ज्योग्राफी कंप्लीट नहीं कर सकते स्टूडेंट, चाहे आप कितना भी इंटरनेट का हेल्प लीजिए, कुछ मर्जी कीजिए, एटलस जो है वो आपके पास होना ही चाहिए जब भी स्टूडेंट आप ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं, ठीक है, okay. And third main source है दैट इज न्यूज़पेपर. बहुत सारी करंट में न्यूज़ चलती हैं स्टूडेंट, ठीक है, जहाँ से लिंक करके आपको क्वेश्चन पुट किया जाता है। फॉर सबसे ज़्यादा पूछा जाता है हमारी इंडियन ज्योग्राफी से, हमारी क्लाइमेटोलॉजी से। फॉर एग्जांपल मान लीजिए कोई रिवर न्यूज़ में है, कोई, कोई आपकी आ, कोई आपका मान लीजिए ओशियनोग्राफी का कोई ओशियन करंट न्यूज़ में है, या फिर कोई अर्थ की कोई न्यूज़ में है, तो फिर वहाँ पे आपका बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आपकी ज्योग्राफी, ठीक है, ठीक है। न्यूज़पेपर में से आप जो है करंट न्यूज़ को आराम से कनेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे आप देखिए कि एक आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जहाँ पे आपका कावेरी रिवर के ऊपर क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। अभी कावेरी रिवर कहाँ कहाँ से फ्लो करती है ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। कावेरी इशू पता होना चाहिए, कावेरी इशू बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंटली न्यूज़ में रहता है, कावेरी इशू काफ़ी पॉलिटिक्स चलती है इसके ऊपर। तो कावेरी रिवर के ऊपर बहुत बड़ा क्वेश्चन यहाँ पे सेट हो जाता है किसी डैम के ऊपर, ठीक है, जैसे नर्मदा जो हमारा डैम है, ठीक है, ऐसी ऐसी चीज़ें जो है क्लाइमेटोलॉजी, जैसे अभी आप देखिए क्लाइमेट से रिलेटेड कितनी सारी हमारी समिट्स हुई हैं। तो अगर आपने क्लाइमेटोलॉजी बहुत अच्छे से समझी है स्टूडेंट तो वो न्यूज़ भी आपको बहुत अच्छे समझ में आएगी। कई बार एग्जामिनर कोई फैक्ट उठा लेते हैं, कोई न्यूज़ उठा लेते हैं एंड आफ्टर दैट उससे मर्ज करके उससे क्वेश्चन सेट कर देते हैं। तो स्टूडेंट तीन यहाँ पे मेन सोर्सेज हो गए आपके ज्योग्राफी के, पहला NCERT books, second atlas and third one is your newspaper. These are the sources, ठीक है, फॉर द ज्योग्राफी। एंड जो जो हमारा अगला सोर्स है स्टूडेंट, जो हमारा और जो नेक्स्ट हमारा जो है यहाँ पे जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये है स्टूडेंट कि जो हमारा इस टाइम पे बैच चल रहा है, ठीक है, जो अभी हमारा जो नया बैच शुरू हुआ है हमारा फिफ्टीन फेब से, उसमें हमारा ज्योग्राफी ही चल रहा है and I am the faculty for geography, ठीक है, ज्योग्राफी एंड एनवायरनमेंट दोनों का एक यू नो कंबाइंड बैच चल रहा है स्टूडेंट यहाँ पे, ठीक है। आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, जितनी भी आपके पीछे वाली क्लासेस है वो आप रिकॉर्डेड भी देख सकते हैं, क्योंकि स्टूडेंट ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही बैच ज्वाइन करते हैं तो वो रिकॉर्डेड का एक्सेस भी आपको मिल जाता है, ठीक है जी। तो आप ज्वाइन कर सकते हैं बैच, ठीक है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा स्टूडेंट, ठीक है। तो आप इस तरीके से स्टूडेंट ज्योग्राफी की ये अप्रोच के साथ आप ज्योग्राफी बहुत अच्छे से कवर कर सकते हैं, ठीक है जी, ओके, ठीक है स्टूडेंट। तो ये सेशन मैं यहीं पे ओवर कर रही हूँ। Thank you, have a nice day.